स्वस्थ जीवन के लिए योग को अपने जीवन शैली में शामिल करना जरूरी है। यह हमें शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ बनाए रखता है। योगासन से शरीर के हर अंग का व्यायाम होता है, जिससे शरीर स्वस्थ और मजबूत बनता है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको पांच ऐसे बेहतरीन योगासन बताने जा रहे हैं जो बुजुर्गों के लिए सुरक्षित हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप सच्चे भारतीय हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कितने साल के हैं, मानसिक और शारीरिक रूप से स्वस्थ रहने के लिए व्यायाम को अपनी दिनचर्या में शामिल करना जरूरी है। हालांकि साठ वर्ष से अधिक उम्र के लोगों के लिए गहन व्यायाम करना मुश्किल हो सकता है, इसलिए योग मुद्राएं उनके लिए बहुत अच्छी होती हैं जो कई तरह के स्वास्थ्य लाभ प्रदान करने में मदद करती हैं। तो आइए आज की वीडियो में जानते हैं ऐसे पांच योगासन करने की विधि जो बुजुर्गों के लिए सुरक्षित हैं। नंबर वन, ताड़ासन। ताड़ासन दो शब्दों से मिलकर बना है, ताड़ प्लस आसन। ताड़ का अर्थ ताड़ के पेड़ से है और आसन का अर्थ योग आसन से है। अतः जो आसन शरीर को ताड़ के पेड़ की तरह लंबा करने में मदद करे या जिसे अपनाने से ताड़ के पेड़ की आकृति बनती हो, उसे ताड़ासन कहा जाता है। ताड़ासन को समस्थिति भी कहा जाता है। ताड़ शब्द का अर्थ संस्कृत में पर्वत से होता है, जिसके ऊपर इस आसन का नाम रखा गया है। ताड़ासन के लिए सबसे पहले योगा मैट पर सावधान मुद्रा में खड़े हो जाएं। फिर दोनों हाथों को आसमान की ओर सीधा उठाकर अपनी उंगलियों को आपस में फंसा लें। अब धीरे-धीरे सांस लेते हुए पंजों के बल खड़े हो जाएं और शरीर को ऊपर की ओर खींचने की कोशिश करें। जब शरीर पूरी तरह से तन जाए तो इस मुद्रा में कुछ देर के लिए बने रहें और सांस लेते रहें। अंत में सांस को धीरे-धीरे छोड़ते हुए प्रारंभिक अवस्था में आ जाएं। नंबर टू, वृक्षासन। वृक्षासन संस्कृत भाषा का शब्द है। इसका अर्थ है वृक्ष, अर्थात वृक्ष के समान आसन। इस आसन में योगा का शरीर एक पेड़ की स्थिति बनाता है। वृक्षासन को अंग्रेजी में ट्री पोज भी कहा जाता है। वृक्षासन का अभ्यास करने के लिए सबसे पहले योगा मैट पर दोनों पैरों को आपस में जोड़ते हुए सावधान मुद्रा में खड़े हो जाएं। फिर शरीर का संतुलन बनाते हुए हाथों की मदद से बायां तलवा दाईं जांघ पर रख लें। अब अपने हाथों को सिर के ऊपर ले जाते हुए नमस्कार की अवस्था में आ जाएं। थोड़ी देर इसी अवस्था में रहकर धीरे-धीरे प्रारंभिक अवस्था में आ जाएं और थोड़ी देर शरीर को आराम देकर आसन को दोहराएं। नंबर थ्री, भुजंगासन। भुजंगासन को सर्पासन, कोबरा आसन या सर्प मुद्रा भी कहा जाता है। भुजंगासन सूर्य नमस्कार के बारहवें आसनों में सातवें नंबर पर आने वाला एक आसन है। भुजंगासन में भुजंग का अर्थ होता है सांप और आसन का अर्थ होता है योग मुद्रा। इस आसन को करते वक्त फन फैलाते हुए सांप की तरह शरीर की आकृति बनती है, इसीलिए इस आसन को यह नाम दिया गया है। भुजंगासन के अभ्यास के लिए सबसे पहले योगा मैट पर अपने हाथों को अपने कंधों के नीचे रखकर पेट के बल लेट जाएं। अब अपने हाथों से दबाव देते हुए अपने शरीर को जहां तक संभव हो सके ऊपर उठाने की कोशिश करें। इस दौरान सामान्य तरीके से सांस लेते रहें। कुछ देर इसी मुद्रा में बने रहें और फिर धीरे-धीरे सामान्य हो जाएं। कुछ देर बाद इस योगासन को फिर से दोहराएं। नंबर फोर, वृद्ध कोणासन।
वृद्ध कोणासन को तितली आसन भी कहा जाता है, क्योंकि इसे करते समय पैरों के तलवे आपस में जुड़ जाते हैं और घुटनों को ऊपर नीचे करना पड़ता है, जो तितली के पंखों के फड़फड़ाने जैसा होता है। वृद्ध कोणासन संस्कृत से लिया गया है। बद्ध का अर्थ होता है नियंत्रित किया हुआ, कोण का अर्थ है कोना, आसन का अर्थ है योग करते समय बैठने की स्थिति। अन्य योग आसनों के साथ साथ इस आसन का अभ्यास प्रातःकाल करना चाहिए, लेकिन अगर आपको सुबह जल्दी उठना मुश्किल लगता है तो आप इस आसन को शाम को भी कर सकते हैं। बद्ध कोणासन के लिए सबसे पहले योगा मैट पर अपने दोनों पैरों को आगे की ओर फैलाकर बैठ जाएं। फिर पैरों को मोड़कर अपने दोनों तलवों को आपस में मिला लें। इसके बाद दोनों हाथों से तलवों को पकड़ लें और अपने दोनों घुटनों को आराम आराम से तितली के पंखों की तरह ऊपर नीचे करें। इस दौरान सामान्य गति से सांस लेते रहें। कुछ सेकंड के बाद आसन को धीरे धीरे छोड़ दें। नंबर फाइव, शवासन। सब एक संस्कृत शब्द है जिसका अर्थ मृत शरीर होता है। इस आसन को यह नाम इसलिए मिला है क्योंकि यह एक मृत शरीर का आकार ले लेता है। शवासन विश्राम के लिए होता है और ज्यादातर योगासन अनुक्रम के बाद किया जाता है, अर्थात जब हम सभी योगासन कर लेते हैं उसके बाद इस योगासन को आराम करने के लिए किया जाता है। एक पूर्ण योग क्रम गतिविधि से शुरू होता है और विश्राम में समाप्त होता है। यह वह स्थिति होती है जब आपके शरीर को पूरा आराम मिलता है। शवासन करने के लिए सबसे पहले योगा मैट पर आराम मुद्रा में लेट जाएं और आंखें बंद कर लें। अब दोनों हथेलियों को शरीर से लगभग एक फीट की दूरी पर रखें। इसके अलावा पैरों को भी एक दूसरे से लगभग दो फीट की दूरी पर रखें। अब धीरे-धीरे सांस लें और पूरी तरह सांस पर ध्यान केंद्रित करने की कोशिश करें। कुछ देर इसी मुद्रा में रहने के बाद धीरे-धीरे आंखें खोलें। अंत में दाईं ओर मुड़कर आसन को छोड़ दें। तो दोस्तों ये थे कुछ ऐसे योगासन जो बुजुर्गों के लिए सुरक्षित हैं। वैसे तो इन योगा को कोई भी कर सकता है, लेकिन ये योगासन बुजुर्गों के लिए सुरक्षित योगासन है। तो ये योगासन आपको कैसे लगे नीचे comment करके हमें जरूर बताना और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत। Thank you.